Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही beautiful सा Sleevesdesign लेकर के आई हूँ। और सबसे पहले आपको बता दूं, ये जो Sleevesdesign है ये हम देखिए जो कोहनी तक बाजू है उस पे उसके ऊपर आप बनाओगे तो बहुत ही प्यारा उसमें ये लगेगा। आप चाहे तो उसको थ्री फोर्थ यहाँ तक जो स्लीव बनते हैं उस पर भी बना सकते हो, और एक देखिए हमारी कोहनी तक यहाँ तक जो लेंथ आती है उस पर भी आप इस स्लीव को ट्राई कर सकते हो। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पर बाजू कट कर ली है। बाजू आपको सेम वैसे ही कट करनी है जैसे आप कट करते हो, उसमें कुछ भी आपका एक्स्ट्रा प्लस नहीं होगा। डिजाइन हमारा सिर्फ यहाँ पर नीचे ये आएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर बाजू पहले ही कट कर ली है स्लीव, इसको हमने साइड में रख देना है। अब डिजाइन हमने किस तरह से डालना है वो मैं आपको, तो इस बाजू के डिजाइन को बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक पट्टी की जरूरत पड़ेगी। अब पट्टी कितनी हमें चौड़ी और लंबी रखनी है वो आपको यहाँ पर बता देती हूँ। तो पट्टी की जो चौड़ाई है, ध्यान से देखिएगा, पट्टी की जो चौड़ाई है वो मैंने रखी है three point five inches, three and half inches मैंने इसकी चौड़ाई रखी हुई है। और इसकी जो लंबाई है, लेंथ देखिए कितनी हमने रखनी है, तो इसको ऑलमोस्ट आपकी जितनी आपकी बाजू की मोरी है उससे आपको ट्रिपल इसको या फोर हिस्सों में रखना पड़ेगा, क्योंकि ये डिजाइन इस तरह से कुछ बनता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कितनी लंबी रखी है ये पट्टी, मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। यहाँ पर मुझे इसमें जोड़ भी डालना पड़ा है थोड़ा सा, क्योंकि ये कम थी। तो ये ऑलमोस्ट मैंने देखिए 42 इंचेस के आसपास मेरी ये पट्टी की लंबाई है। तो इस तरह से आपको भी लंबी कट, कट करनी है ये पट्टी, और इसकी चौड़ाई वो रखी है थ्री एंड हाफ इंचेस। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो पट्टी है इसको हमने एक बार फोल्ड करना है। तो फोल्ड हम इसको इस तरह से करेंगे, देखिए इस तरह से इसके दोनों सिरे मिलाएंगे। ये एक बार हो गया। अब इसको हमने इस तरह से फोल्ड कर लिया, ये देखिए इस तरह से लंबाई में आपने इसको एक बार फोल्ड कर लिया। पूरा आपको बराबर रखना है इसको। ये देखिए ये हमने कर लिया, एक बार इसको फोल्ड कर लिया। अब इसको अगेन फिर से हमने एक बार फोल्ड करना है, इस तरह से फोल्ड किया। फिर इसको एक बार अगेन फिर से फोल्ड करेंगे, ये देखिए ये कर लिया। अब इसको एक बार फिर से हम फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो ये हमने कर लिया, देखिए इसको फोल्ड, ये देखिए कितनी बार हमने इसको फोल्ड कर लिया। अब हमने क्या करना है, अब यहां से देखिए नीचे से यहां से हम लगभग टू इंच पे एक मार्क करेंगे, दो इंच पे हमने एक निशान लगाना है और इसको हम यहाँ पर ऊपर मिला लेंगे। सीधा हमने इस तरह से इसको मिला लेना है।
देखिए इस तरह से, और इसको हम इसी तरह से कट भी कर लेंगे। सेम बिल्कुल ध्यान रखना है कि आपका कपड़ा एकदम बराबर होना चाहिए, इक्वल, कहीं से भी छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। ये पार्ट आपके बिल्कुल बराबर होने चाहिए इस तरह से। और इसको हम कट कर लेंगे अब। तो देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है ये। अब हम इनको खोलेंगे, ये देखिए इस तरह से खोलेंगे तो ये कुछ इस तरह से आपके पास डिजाइन मिल जाएगा। ये जिग जैग वाला डिजाइन आपको मिलेगा पूरा, देखिए इस तरह से। तो देखिए इस तरह से हमारा फिर ये जिग जैग वाला डिजाइन सामने आ जाएगा आपका। ये देखिए इस तरह से होगा ये पूरी पट्टी के ऊपर। तो अब हमने क्या करना है, अब इसको हमने साइड में रख देना है और हमें काटनी है इसी के लेंथ के बराबर एक और पट्टी, और वो डिफरेंट कलर की हमें काटनी है। अब इसकी लंबाई और चौड़ाई भी सेम रहेगी, ठीक है, और डिफरेंट कलर होगा बस, बाकी आपकी सेम रहेगी। तो अब इसके ऊपर हम रखेंगे, इसके ऊपर रखेंगे। देखिए अगर आपने बीच में देखिए जैसे मेरी तरह जोड़ डाला है सेंटर से, जैसे आपकी पट्टी कम हो रही है तो आप इस तरह से भी जोड़ सकते हो इसको। तो आपने ये जो राइट साइड है वो आपने अंदर की तरफ को रखनी है, इस तरह से ये ध्यान रखना है बस। जैसे ऊपर वाली पट्टी में भी आपने ये राइट साइड आपकी अंदर की तरफ को रहेगी और रॉन्ग साइड आपकी बाहर की तरफ को रहेगी। तो ऐसे इस तरह से आपने रखना है, एक तरफ से मिला करके देखिए, ध्यान से देखिएगा, ऐसे आपने मिला के रखना है इसको, इस तरह से मिला के रखिए। और अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है। अब ये जो जिग जैग हमारा बना है यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो हम यहाँ से सिलाई लगाएंगे, फिर ये जिग जैग जैसे बना है वैसे ही हमने इसको सिलाई लगानी है। सिरे के ऊपर इस तरह से ले जाना है और यहाँ से फिर से नीचे आना है और इसको इसके साथ मतलब ज्वाइंट कर देना है हमने, ध्यान रखिए इस तरह से। और ऐसे हमने इसको सिलाई लगाते जाना है आगे तक। हम यहाँ पर हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हमने इसको जैसे हमने शेप दी है, ये वाला कपड़ा जो ऑरेंज कलर का है इसको हम काट लेंगे, जो नीचे वाला कपड़ा है ये देखिए शेप के अकॉर्डिंग हम इसको कट कर लेंगे। और जहां पर हमारी नोक बनी है देखिए यहाँ पर हम हल्का सा कट भी इसमें लगा लेंगे ताकि इसको पलटने में हमें इजी हो, आसानी हो, इसीलिए ये देखिए इस तरह से करेंगे। इस तरह से हम इसको पूरा कट कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। अब हम इसको टर्न करेंगे राइट साइड की तरफ को। ये देखिए यहाँ पे हम टर्न करेंगे इसको राइट साइड की तरफ को और इसको हमने अच्छे से प्रेस कर लेनी है। आप देखिए जो हमने नॉचेस लगाए हैं ना, जो बीच से हमने नॉच लगाए हैं, उससे हमें पलटने में आसानी होगी। तो इस तरह से हम इसको फिर अच्छे से प्रेस भी कर लेंगे। देखिए इस तरह से पलटेंगे इसको और फिर इसको अच्छे से प्रेस कर लेनी है हमने। इस तरह से फिर हमारा आएगा। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने कपड़े को प्रेस कर लिया है। ये देखिए कुछ इस तरह से दिखेगा हमारा, दोनों तरफ से देख लीजिए। अब देखिए जो सेम जैसा है। अब यहाँ से सबसे पहले हम एक सिलाई देंगे पूरी, ताकि हमारा ये खिसके ना, इसीलिए हम यहाँ पर एक सिलाई देंगे। यहाँ से नीचे हम सीधी इसको एक सिलाई देंगे। तो अब देखिए सिलाई हमारी यहाँ पर लग चुकी है, ये वाली सिलाई मैंने लगा दी है। अब हम यहाँ पर डिजाइन डालेंगे। तो यहाँ पर बहुत ही ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले देखिए हम यहाँ पर एक प्लीट डालेंगे, इसके एक सिरे को इस तरह से पकड़ेंगे और यहाँ पर एक छोटी सी प्लीट डालेंगे। देखिए इस तरह से हम प्लीट डालेंगे। अब इसके दूसरे, एक हमने इस तरफ को डाली, अब दूसरी हम इस तरफ को डालेंगे। ये देखिए इस तरह से डालेंगे। और ये जो नीचे वाला हिस्सा है यहाँ पर देखिए, जो यहाँ पर आपका डिजाइन बन रहा है, मैं आपको नजदीक से दिखाती हूँ। ये हमने बिल्कुल बराबर रखना है। ये देखिए इस तरह से हमने ये जो लाइन है ये आपको बराबर रखनी है, इस तरह से मिला के रखनी है ये। और ये प्लीट आपकी एकदम बराबर डलनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ पर सिलाई चलाएंगे, यहाँ पर हम सिलाई चलाते जाएंगे। यही दो स्टेप हम, एक प्लीट हम इधर को डालेंगे और दूसरी इधर को डालेंगे। तो इस तरह से हम डालेंगे ये पूरी और यहाँ पर ऊपर हम सिलाई चलाते जाएंगे। तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा आप। अब देखिए फिर से हमने वैसे ही प्लीट डालनी है। यहाँ पर देखिए बस ध्यान रखना है, बराबर आपको कपड़े को पकड़ना है। यहाँ पर देखिए इस तरह से, और इधर भी नीचे वाला कॉर्नर आपको मिला के रखना है। ये देखिए इस तरह से ये कॉर्नर का ध्यान रखना है, ये आपको मिला के रखना है ये ऐसे, और फिर ऊपर हम सिलाई चढ़ा देंगे। फिर से देख लीजिए किस तरह से डालेंगे हम।
बहुत ही आसानी से हमने अपना ये डिज़ाइन बना लिया है। ये देखिए कितना प्रीटी बन रहा है ये वाला। ये देखिए, अब हम इसको लगाएंगे अपनी स्लीव के ऊपर। तो स्लीव के ऊपर लगाने के लिए देखिए हमने इसको इसी तरह से रखना है, राइट साइड की तरफ से ही रखना है और अपने स्लीव को रखना है। देखिए हमारे स्लीव की भी ये जो राइट साइड है वो ऊपर की तरफ को रहेगी। ये देखिए ये हमारी राइट साइड है और इसकी भी ये राइट साइड है। तो अब इसको क्या करना है, हमने इसको इस तरह से देखिए यहाँ से हमने इसको आधा इंच अंदर की तरफ को मोड़ लेना है। ऐसे हम इसको मोड़ लेंगे और ऐसे हम इसको अपने स्लीव के ऊपर लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हम रखेंगे इसको और ऐसे फिर हम यहाँ से इसको सिलाई लगा देंगे। आप चाहे तो थोड़ा सा खुला या अम्ब्रेला स्लीव में भी इस डिजाइन को बना सकते हो। ये देखिए इस तरह से हम रखेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ से सिलाई चढ़ा देंगे। एक्स्ट्रा जो भी इधर उधर को बढ़ रहा है उसको आपने कट कर लेना है। तो इसको देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर कट कर लेती हूँ। अब देखिए जो आपका इस तरफ से दिख रहा है इसको भी आप चाहे तो अंदर की तरफ को इस तरह से फोल्ड कर सकते हो। इसको भी आप चाहे तो इसको तुरपाई भी कर सकते हो बाद में अंदर, या आप चाहे तो उसको सिलाई भी यहाँ पर लगा सकते हो। आप दो सिलाइयां भी यहाँ पर दे सकते हो ताकि यह हमारा सिक्योर हो जाए यहाँ से। या आप चाहे तो तुरपाई अगर आप यहाँ पर करते हो तो उससे ज्यादा फिनिशिंग आएगी। नीचे वाला कपड़ा आपने फोल्ड करना है अंदर की तरफ को और इस पे तुरपाई लगा देनी है। मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ और आप चाहे तो इसके ऊपर पट्टी भी लगा सकते हो, जैसे ऑरेंज कलर की पट्टी भी आप यहाँ पर अटैच कर सकते हो, उससे आपका बेस बन जाएगा।
सो, इस तरह से देखिए हमने अपनी beautiful से स्लीव को तैयार कर लिया है। ये देखिए बहुत ही प्रिटी लगेगा ये बनने के बाद जब आप इसको स्लीव के ऊपर पहनोगे। सो आई होप आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा स्लीव का डिज़ाइन कैसा लगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।